कहां है राश्चे सुरक्षा सलाकर ये जो बंदूख हैं ये जो गोलिया हैं किस पर चलाएंगे ये गोलिया हमारे भारतिय सेना के नौजवानों पर चलाएंगे ये गोलिया मनिपूर के पुलीस पर चलाए जाएंगे ये गोलिया मनिपूर के निहत्ते लोगों पर बरसाए जाएंगे क्या क्या आपने आज ये जो हतियार है सिर्फ मनिपूर तक सीमित नहीं रहेंगे सर लगबग ये जो छे लाग अम्मिनिशन है गोला बारूद है के 47 ये तो यूद के हतियार है ये यूद के अस्तर है ये सिर्फ मनीपूर तक नहीं सीमेत रहेंगे ये आज उत्तर पुर्वांचर में भारत के अलग अलग जगा में ये हतियार जाएंगे और भारत के समाज को आ कर रहे हैं आज दुख की बात है कि अभी मुख्यमंत्री पहले तो समाच पर दोश्ट ठेरा रहे थे अब मुख्यमंत्री मनीपूर के मुख्यमंत्री केंद्र सरकार और असम राइफल्स पे आज निशाना सांद्र है आज ही हमें सुनने में मिला कि असम राइफल्स जिसको जिम्मवारी दी गई है देश को लोगों को बचाने के लिए उनको हटाया जा रहा है मुख्यमंत्री के घर के जो विधायक हैं मैं उनका नाम नहीं लूँगा वो पूछते हैं कि एतनी हत्यार कहां से आए क्या कर रही है केंद्रिय शासित सुरक्षा दल ये असम राइफल्स किसके अनुसार काम करता है ये असम राइफल्स ग्रह विभाग के मंत्राले से इनको निदेश जा जाता है तो एक ऐसी विवस्था बन लिए है मनिपूर में कि मनिपूर के पुलीस आज असम राइफल्स के जवान पर उंगली उठा रहे हैं उससे साफ साफ थाबित होता है कि सुप्रीम कोट ने भी आज केंद्र सरकार और राज्य सरकार के जो काम है उसको स्विकार नहीं किया है। अब एक पीस कमिटी बठाई अच्छी बात है लेकिन वो कमिटी आज तक असफल रही। ग्रह मंत्री ने कहा कि मैं पंद्रा दिन बाद में आऊंगा। पर ग्रह मंत्री पंद्रा दिन हो गये हैं पर मनीपूर में दिखाई नहीं दिये हैं। अफिडिविट में ये बात कहता है कि भाजपा ने 2017 और 2019 के निर्वाचन में एक उग्रपंती संगठन का उन्होंने सहयोग लिया। लीगल अफिडिविट में ये बात लिखाई। ये है इनका राश्टरवाद ये है इनका राश्टरवाद जो राश्टरवाद देश की अखंड़ता को आज सत्ते के दाओं पे आज भूल चुका है। ये राश्टरवाद है कि जो आज देश की अखंड़ता की सत्त खिलवाड कर रहा है। आज उत्तर पूर्वांचल में आपके बड़े बड़े जो भी बाते हैं सारे अभी तक नाकाम रहें। एनार्सी की बात करते हैं आज तक एनार्सी असाम में लागू नहीं हुआ। CAA की बात करते हैं ऐसा एक माहौल वहाँ पे हुआ कि पूर जपान के प्रदान मंत्री असाम नहीं जा पाई। नागा पीस फ्रेमवर्क आठ साल हो गए अभी तक हमने नहीं देखा कि ये नागा पीस फ्रेमवर्क में हुआ क्या है। ग्रहा मंत्री आज नागा विधायक से अलग से मिलते हैं, मनिपूर के आए से आए हुए कुकी विधायक से अलग से मिलते हैं, क्यों नी आप सबको एक साथ मिलकर बुलाएं और शान्ती की अपिक्षा करें, ये अलग अलग मीटिंग क्यों? ऐसे उत्तर पूर्वांचल की समस्या नहीं सुलजेगी कि अगर आप समाज, जाती, धर्म के अधार पर बटवारा करें आपको साथ में लेना पड़ेगा पहली बार हम ये देख रहे हैं कि दो उत्तर पूर्वांचल के राजे असम और मिजुराम के पुलीस अफसर एक दूसरे गोली चला रहे ये आपकी राष्ट्र सुरक्षा की नीती है इसी बात का उजाकर राहूल गांदी जी ने इस सदन में क्या था जब उन्होंने आपको चेताब ली दी थी कि आप उत्तर पूर्वांचल के उस साथ खिलवार कर रहे हो उत्तर पूर्वांचल हमारे देश का हिस्सा है इन्होंने कहा आज जो तीसरा कारण में आना चाहता हूँ जिसके कारण प्रधान मंत्री मोदी जी मौन है पहला उनकी राज्य सरकार विफल थी दूसरा उनका ग्रह विबाग और राष्टे सुरक्षा सलकार विफल रहे और तीसरा प्रधान मंत्री मोदी जी के मौन रहने का कि वो अपनी भूल कबूल करना नहीं चाहते अगर वो बोले तो कि उनकी चूख हुई है राज्य सरकार से तो ये भूल वो कभी ये पहली बार नहीं हुआ है जब भारत के स्वन परदक लाने वाले कुष्टी के महिला खिलाडी जब सड़क पे जब विरोध कर रहे थे तो प्रधान मंत्री मोवन थे जब 750 किसान अंदोलन पे उनकी जीवन गई बलिदान दिया शहीद हुए तो प्रधान मंत्री मोवन थे जब 2020 में दिल्ली में रायट्स हुए दंगे हुए पर विदेश के एक सरकार के नेता आये थे उस हमें भी प्रधान मंत्री मोवन थे जब अडानी पर इसी सदन में राहूल गांदी जी ने प्रदाल मंतरी मोधी जी से सवाल किया कि कितने बार अडाली जी एक विशेश कंपनी एक विशेश कंपनी को प्रदाल मंतरी के साथ जाने पर उनको सुविदा हुआ तो प्रदाल मंतरी मोधी जी मौन थे जब हम बार बार पूछते हैं सर बड़ी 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 आश्चरी की बात है कि सर कि अभी तक मैंने प्रदान मंत्री का नाम लिया अभी तक मैंने मुक्ष्य मंत्री का नाम लिया अभी तक मैंने ग्रेह मंत्री का नाम लिया अभी तक इनों के तरफ से विरोध नी आया लेकिन जब एक विशेश कमपनी के मालिक का नाम लिया तो ये सारे मंत्री उस्ताज सब खाले हो किसकी सरकार है सर ये किसकी सरकार है जब चीन पर हमने सवाल किया जब हम चीन परा पूछे मैं चीन पर आता हूँ जब चीन पर हमने सवाल किया कि चीन हमारे सीमा के अंगर कितना है आये कितने किलोमीटर पर है तो प्रधान मंत्री मोदी जी मौन रहे है प्रधान मंत्री मोदी जी ने G20 के बाली समेट में प्रेजडेंट शी जिंपिंग के ऱ nem Wie जी जी ने परहे किप्वी के जी जाजेंडेंगे प्सक्त nonprofits मंत्री में